हेलो एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप सब? कैसी तैयारी चल रही है आप सबकी? I hope सब अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। Aspirants, welcome to our YouTube channel Knowledge Hub. Knowledge Hub में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम सभी एस्पिरेंट्स के लिए एक मज़ेदार कंटेंट लेके आए हैं जिसको पढ़ के आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं, उस कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं और वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर करिए, वीडियो को लाइक करते हुए चलिए आगे बढ़ते हैं, अपना कंटेंट शुरू करते हैं।
स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आज हम देखेंगे जो कुछ वंश थे, जो dynasty थी और उनके फाउंडर कौन-कौन से थे, जो भारत के अंदर जो शासन करके गए हैं, जो प्रमुख वंश थे, जैसे मुगल वंश हो गया या खिलजी वंश हो गया, गुलाम वंश हो गया। तो ये इन सभी जो dynasty थी उनके संस्थापक कौन थे, कौन-कौन सी dynasty थी और कौन-कौन से संस्थापक थे जिन्होंने भारत के ऊपर राज किया था। ठीक है, कुछ वंश है जो भारत के अंदर जिन्होंने राज किया था। ये हिस्ट्री के क्लास है और हिस्ट्री के कुछ importantquestions के अंदर ये सिलेक्टेड है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछता है कि खिलजी वंश के संस्थापक कौन थे, गुलाम वंश के संस्थापक कौन थे, ठीक है, या कोई भी एक वंश का नाम दे देंगे उसकी स्थापना किसने की थी। तो ये क्वेश्चन आपको जरूर एग्जाम में देखने को मिलता है, हर लेवल के एग्जाम में किसी ना किसी शिफ्ट में यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनता है। तो आज इस क्लास में हम ये देखते हैं कि जो भी अलग-अलग जो dynasty थी उनके बारे में और जो भी dynasty थी उनके, अ, Founders के बारे में भी देखते हैं कि, अ, कौन सी dynasty की इसके फाउंडर कौन थे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। सबसे पहले हम जो शुरू करते हैं और वो है खिलजी dynasty, खिलजी वंश। और खिलजी dynasty थे ये नॉर्दर्न इंडिया के अंदर फैली हुई थी। जो खिलजी dynasty थी ये नॉर्दर्न इंडिया के अंदर थी और इसके जो, अ, संस्थापक थे, जो फाउंडर थे, वो थे जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी, इस, इन्होंने खिलजी dynasty की स्थापना की थी। नेक्स्ट है तुगलक dynasty, तुगलक वंश। और ये जो फैला हुआ था ये भी नॉर्दर्न इंडिया के अंदर फैला हुआ था। ठीक है, खिलजी वंश, अ, के बाद तुगलक dynasty थी, ये भी नॉर्दर्न इंडिया के अंदर थी। और तुगलक वंश के जो फाउंडर थे वो थे गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक ये तुगलक dynasty के फाउंडर थे। इसके बाद नेक्स्ट है लोधी dynasty। लोधी dynasty और इनके जो ये भी नॉर्दर्न इंडिया के अंदर है। ठीक है, लोधी dynasty थी ये भी नॉर्दर्न इंडिया के अंदर थी और इसके जो फाउंडर है वो बहलोल खान लोधी। बहलोल खान लोधी ये लोधी dynasty के फाउंडर हैं। नेक्स्ट है मुगल dynasty। मुगल dynasty है ये ऑल ओवर इंडिया के सब कॉन्टिनेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा हिस्से पे इनका कब्जा था। मुगल dynasty सबसे ज़्यादा एरिया में फैली हुई थी। मुगल dynasty के जो फाउ-, फाउंडर थे वो थे बाबर। ठीक है, बाबर इनका फाउंडर थे। मुगल dynasty के फाउंडर कौन थे? बाबर थे।
इसके बाद नेक्स्ट जो dynasty है और वो है हर्यक dynasty, हर्यक वंश। और हर्यक वंश, हर्यक dynasty, और ये मगध जो शासक जो स्टेट था वहाँ पे था, मगध, मगध राजपद है वहाँ पे था हर्यक dynasty. और हर्यक वंश के जो संस्थापक थे वो बिंबिसार थे। ध्यान रखना है कि बिंदुसार आगे चल के आएगा, ये है बिंबिसार। बिंबिसार और बिंदुसार में कंफ्यूज मत होना, ये बिंबिसार है जो हर्यक dynasty के जो फाउंडर है, हर्यक वंश के संस्थापक है बिंबिसार। इसके बाद नेक्स्ट है और वो है नंद dynasty, नंद वंश। नंद वंश ये भी मगध की dynasty है और इसकी स्थापना की थी महापद्म नंद ने। नंद वंश जो dynasty है, नंद वंश के जो संस्थापक हैं वो है महापद्म नंद, नंद वंश के संस्थापक है। हर्यक वंश के हैं बिंबिसार और नंद वंश के हैं महापद्म नंद। उसके बाद नेक्स्ट है चोल dynasty. चोल dynasty से क्वेश्चन बहुत बार बनता है। चोल dynasty और यह है चोलामंडलम से, और इसके जो संस्थापक है वो करिकला है, ठीक है। इसके बाद है गुप्त वंश, गुप्त dynasty. गुप्त dynasty ये भी मगध शासक के अंदर है और गुप्त जो dynasty है और इसकी जो फाउंडर है वो है श्रीगुप्त। गुप्त वंश की जो स्थापना की थी वो श्रीगुप्त ने की थी, ठीक है, गुप्त dynasty की। उसके बाद नेक्स्ट है चालुक्य बादामी dynasty, चालुक्य बादामी वंश, ये बादामी जो स्टेट है वहाँ पे था और इसके जो फाउंडर हो पुलकेशिन फर्स्ट है। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, चालुक्य बादामी dynasty और इसके जो फाउंडर हैं वो है पुलकेशिन फर्स्ट। पुलकेशिन फर्स्ट हैं जो चालुक्य dynasty के फाउंडर हैं, ठीक है। इसके बाद आगे है और वो है पल्लव dynasty, पल्लव वंश, पल्लव शासक और ये थे कांची के अंदर पल्लव dynasty और इसके जो फाउंडर हैं वे है सिंह विष्णु। सिंह विष्णु ये पल्लव वंश के संस्थापक माने जाते हैं। सिंह विष्णु पल्लव dynasty जो कांची के अंदर है वहां पर इनके संस्थापक हैं, इनके फाउंडर है पल्लव dynasty के। पल्लव के बाद नेक्स्ट है चालुक्य वेंगी dynasty, चालुक्य वंश, चालुक्य वंश के संस्थापक है विष्णुवर्धन। देखो ये है सिंह विष्णु पल्लव dynasty के, और चालुक्य dynasty की है विष्णुवर्धन। चालुक्य वंश की है विष्णुवर्धन, चालुक्य वंश के संस्थापक हैं। पल्लव वंश के है सिंह विष्णु और विष्णुवर्धन है चालुक्य dynasty के। इसके बाद है राष्ट्रकूट dynasty. राष्ट्रकूट थे ये महाराष्ट्र के अंदर है और इसके जो फाउंडर थे वो है दंती दुर्ग। राष्ट्रकूट वंश की जो स्थापना की थी वो दंती दुर्ग ने की थी, राष्ट्रकूट dynasty की। उसके बाद है पाल dynasty, पाल वंश, ये थी बंगाल के अंदर, ठीक है। और इनके जो फाउंडर थे वो थे गोपाल। पाल वंश के जो संस्थापक हैं वो थे गोपाल, पाल वंश के संस्थापक जो बंगाल के अंदर थी। उसके बाद है चोला dynasty, ये तमिल अंदर की थी और इसके जो फाउंडर है ये विजयालय। चोल वंश थे उसकी जो संस्थापक थे विजयालय ने इसकी स्थापना की थी चोल वंश की, जो तमिल रीजन के अंदर फैले हुए थे चोल शासक, चोला dynasty.
उसके बाद है स्लेव dynasty, यानी कि जो गुलाम वंश जो बोलते हैं, ये नॉर्दर्न इंडिया के अंदर है और इसके जो फाउंडर है वो है कुतुबुद्दीन ऐबक। गुलाम वंश की स्थापना की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, गुलाम वंश, ठीक है, स्लेव dynasty कुतुबुद्दीन ऐबक। इसके बाद है मौर्य dynasty. मौर्य dynasty ये मगध के अंदर, और इसके जो फेमस जो किंग है जो इसके वो है चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य, ये मौर्य वंश ध्यान रखना। श्रीगुप्त, उन्होंने गुप्त वंश की स्थापना की थी। चंद्रगुप्त मौर्य है, इन्होंने मौर्य वंश की स्थापना की है। अगला है शुंग dynasty, शुंग वंश, और ये मगध के अंदर है और इसके जो फाउंडर है ये है पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग, इन्होंने शुंग dynasty, शुंग वंश की स्थापना की थी। पुष्यमित्र शुंग के द्वारा शुंग वंश की स्थापना की गई थी जो मगध के अंदर फैला हुआ था। इसके बाद अगला है कण्व dynasty, और इसकी जो ये है जो फाउंडर है ये है वासुदेवा, ठीक है। कण्व वंश, जो कण्व वंश जो बोलते हैं, कण्व वंश के जो संस्थापक है वो है वासुदेव। कण्व वंश के संस्थापक कौन है? वासुदेव। उसके बाद अगला है सातवाहन dynasty, सातवाहन वंश। सातवाहन जो शासक है ये महाराष्ट्र के अंदर थे और सातवाहन जो उनके जो शासक था वो है सिमुक, जो फाउंडर है सातवाहन dynasty के। सातवाहन dynasty के जो फाउंडर है इनका जो है वो है सिमुक। सातवाहन वंश के संस्थापक है सिमुक। उसका लास्ट है कुषाण dynasty, कुषाण वंश। कुषाण था वेस्टर्न एंड नॉर्दर्न इंडिया के अंदर, जो कुषाण शासक थे वो पश्चिमी और उत्तरी भारत के अंदर फैले हुए थे कुषाण वंश, और इसकी जो स्थापना की थी वो कदापिश ने की थी, ठीक है। तो ये कुछ फेमस dynasty है भारत के अंदर जो शासक करने वाले थे। गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, ठीक है, लोधी वंश, मौर्य, मुगल, चोल वंश, सारे dynasty, सारे वंश ये दे रखे हैं। यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछ लेता है, जैसे SSC, CHSL का हो गया, CGL का, ये मल्टीपल शिफ्ट में जो एग्जाम होते हैं तो किसी ना किसी शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनता है। ये नॉर्मल क्वेश्चन देखने में आसान लगते हैं लेकिन एग्जाम के टाइम हम कंफ्यूज हो जाते हैं आपस में नाम देखकर, ठीक है। ये क्वेश्चन जरूर देख के जाए, चाहे कोई भी किसी भी लेवल का एग्जाम हो, यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनता है किसी ना किसी शिफ्ट, किसी ना किसी एग्जाम में। तो फिलहाल यही था आज की इस वीडियो में।
एस्पिरेंट्स, यही था आज की इस वीडियो में आपके लिए, ठीक है। और बाकी अगर कुछ नहीं समझ में आया या कुछ पूछना हो या फिर किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे पूछना हो, वीडियो बनवानी हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप हमारा चैनल Knowledge Hub को Subscribe ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते रहेंगे आपके साथ रोज़ रोज़ नए कंटेंट के साथ, नई अपडेट्स के साथ, ठीक है। और चैनल को शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। एक बार फिर से जो एस्पिरेंट्स, जो कैंडिडेट्स नए हैं वो चैनल को Subscribe ज़रूर करें अपने चैनल Knowledge Hub, ठीक है। मिलते हैं नए अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए बाय।